नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पूना से। दोस्तों, अपने प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए, फल और फूल के साइज़ और क्वांटिटी बढ़ाने के लिए हम अलग-अलग फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं। हमें ज़्यादातर organic fertilizer का ही उपयोग करना चाहिए, जिससे प्लांट पर कोई भी बुरा असर नहीं होता है और मिट्टी की क्वालिटी भी ख़राब नहीं होती है। तो आज हम ऐसे ही एक organic fertilizer की बात करेंगे जो हम घर के वेस्ट मटेरियल से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं। इसको कैसे तैयार किया जाता है और इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, ये सब बातें मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, हमारे घर में हर रोज़ ही कम ज़्यादा मात्रा में kitchen west निकलता है, तो इसे फेंकने की बजाय इससे अच्छा असरदार fertilizer तैयार कर सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं, ये मेरे दो गमले हैं। ये एक बड़ा वाला गमला है जिसमें नीचे होल लगे हुए हैं और ये छोटा वाला गमला है जो इसके साइज के अकॉर्डिंग मैंने बिठाया है, इस पे होल नहीं है। तो इससे जो भी मटेरियल निकलता है वो इस गमले में वो होल की मदद से नीचे इकट्ठा हो जाता है। अब इसमें क्या है, इसमें देखिए, तो इसमें देखिए मैं क्या-क्या डालती हूँ। इसमें मैं हमारा रोज का जो kitchen west निकलता है वो सब इसमें डाल देती हूँ। जैसे हमारे चाय की पत्ती जो मैं अच्छे से धोती हूँ, उसको वैसे ही नहीं डालना चाहिए क्योंकि उसमें शुगर और मिल्क का मिक्सचर होता है, तो वो अच्छे से धो के चाय की पत्ती, चाय पत्ती के साथ साथ बैंगन, गोभी, गाजर, इनके डंठल, प्याज के, मटर के छिलके, पालक, धनिया जैसी लीफी वेजिटेबल है उनके निकले हुए डंठल, इनके साथ साथ हमारे गार्डन के प्लांट के जो निकले हुए झड़े हुए पत्ते होते हैं वो सब मैंने इसमें डाल दिया है।
तो ये धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होता रहता है। इसमें कभी-कभी महीने में एक बार मैं गुड़ का पानी भी छिड़क देती हूँ। गुड़ को मिक्स करके उसका पानी डाला तो इसमें डिकम्पोजिशन की प्रक्रिया तेज़ी से हो जाती है। तो ये इस तरह से तैयार होता है। इसका हम सूखा भी fertilizer बना सकते हैं kitchen west का। किसी थैले में इसको इकट्ठा किया, ऊपर से थोड़ी मिट्टी डाली तो ये धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होके उसका ड्राई fertilizer तैयार होता है।
kitchen west Compost कैसे बनाते हैं इसका वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है और उसके साथ साथ गुड़ का इस्तेमाल करके हम डिकम्पोजिशन की प्रोसेस कैसे बढ़ा सकते हैं इसके बारे में भी एक वीडियो अवेलेबल है। आप ये दोनों वीडियो चैनल पे चेक कर सकते हैं।
तो अगर आप साल भर भी ऐसा करें तो भी ये liquid fertilizer हमें मुफ्त में मिलता रहेगा।
kitchen west Compost तैयार होने में तो चार से पाँच महीने का पीरियड लगता है, लेकिन ऐसे हम अगर liquid fertilizer बनाएंगे तो सात से आठ दिनों में ही इसकी प्रोसेस शुरू हो जाती है और तभी से हमें liquid fertilizer तैयार मिल जाता है। हम आवश्यकता अनुसार इसमें से fertilizer निकाल सकते हैं,
लेकिन आप इसमें कभी भी पकाई हुई चीज़ें मत डालिए। पकाई हुई मतलब हमारा जो बचा हुआ खाना वगैरह होता है उसमें हम तेल डालते हैं, नमक डालते हैं, तो वो जो इसमें कीड़े तैयार होते हैं, जो अलवा तैयार होते हैं, उनके लिए अच्छे नहीं होते हैं। तो हम वो पका हुआ बचा हुआ खाना इसमें नहीं डालेंगे।
सिर्फ कच्ची चीज़ें ही हम इसमें डालेंगे, जिससे कि इसमें जो कीड़े तैयार होते हैं, जो हमारा फर्टिलाइज़र तैयार करते हैं, उनको आसानी से खाना मिल सके।
तो अब ये कैसे तैयार हो गया है ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये बिल्कुल ऐसे गाढ़े रंग का तैयार हो गया है। आप इसको ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जितना पुराना होता जाएगा उतना ये काले रंग का हो जाएगा। आप इसको किसी एयरटाइट जार में या बॉटल में स्टोर भी कर सकते हैं। इसे प्लांट में हफ्ते में एक बार यूज़ कर सकते हैं और इसका स्प्रे भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हर उस सब्जी की या हर उस पत्ते में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सब मिले हुए होते हैं, उसका अर्क इसमें जमा हुआ होता है। तो अगर हमने स्प्रे किया तो पत्ते से भी हमारा पौधा अच्छे से इसको एब्जॉर्ब कर सकता है। ये पेस्टिसाइड का भी काम करता है और फर्टिलाइजर का भी काम करता है। इससे पत्तों में अच्छी चमक भी आती है। हमारे प्लांट बहुत हेल्दी और हरे भरे दिखते हैं। तो ये बहुत ही आसान तरीका है किचन वेस्ट से फर्टिलाइजर बनाने का। वैसे तो हमारा किचन वेस्ट हम फेंक ही देते हैं, तो इससे अच्छा हम ऐसा फर्टिलाइजर बना सकते हैं। और इसे डाइल्यूट करके ही इस्तेमाल करें, इसे ऐसे ही डायरेक्ट पौधे में हम नहीं डालेंगे। डाइल्यूट करने के लिए इसको एक लीटर को दस लीटर पानी में हम डाइल्यूट करके इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर स्प्रे करना है तो बीस लीटर पानी जरूर लीजिए। अगर ये पुराना हो गया है तो ये बहुत असरदार होता है। डिकम्पोजिशन की प्रोसेस उसमें बिल्कुल पूरी हुई होती है।
ये जितना पुराना हो जाए उतनी इसकी मात्रा कम कर दीजिए और पानी की मात्रा बढ़ा दीजिएगा।
ये साल भर रह सकता है, इसमें बाद में बिल्कुल भी कीड़े नहीं पड़ते हैं और धीरे-धीरे इसकी बदबू भी खत्म हो जाती है। तो आप इसे स्टोर कर सकते हैं। ये बहुत छोटा सा मेरा पॉट है, ये बारह इंच का मेरा पॉट है। इसमें ज़्यादा मात्रा में किचन वेस्ट इकट्ठा नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी जितना होता है उतना हम इसमें डालेंगे। और जब ये भर जाएगा तो इसमें ऊपर से हम कोई भी किचन वेस्ट नहीं डालेंगे, कुछ दिनों तक ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक जो किचन वेस्ट निकलता है उसे हम एक थैले में जमा कर सकते हैं और उसका ड्राई फर्टिलाइजर भी बना सकते हैं। पूरी तरह से डिकम्पोस्ट हो गया तो ये नीचे नीचे ऐसा दबता जाता है और फिर हम ऊपर से इसमें फिर से किचन वेस्ट डाल सकते हैं। कुछ दिनों के बाद इसको निकाल के भी सुखा के हम इसका भी ड्राई फर्टिलाइजर बना सकते हैं। तो कितना आसान है ना हमारे किचन वेस्ट से organic fertilizer बनाना। इसके आगे अब हमारा किचन वेस्ट हम फेंकेंगे नहीं, इस तरह से इजी मेथड से हम इसे organic fertilizer बनाएंगे। तो दोस्तों कैसे लगा आपको मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्ते।